हेलो फ्रेंड्स हाव यू वैलकम टीव इन माई यूट्यूब चैनल क्रिशना टूटोरियल फ्रेंड्स हम आज आपको सिखाएंगे कि घर पे ही एक मनी बॉक्स यानि गुलक को कैसे डेकुरेट कर सकते हैं फ्रेंड इसके लिए हमने एक मनी बॉक्स लिया है और फर्स्टली श्थेंगेे फ्रेंड आप इस पे हमने प्लैन वाइस करलर को पुरे कोड अच्छी से कर लिया है अब इसे डेकुरेट बाइंगे के लिए हमने यह इस पार्कल वाली गौल्डन कलर की टेप को हम इसके चारो तरफ चबता लेते हैं इसे चिपकाने के लाद इस चपकाना बहुत आसान है और इसे हम एक नीचे की साइड में भी इसके बॉटम पे भी हम इस सैलू टैप को यानि चपकाने वाले जो स्पार्कल टैप इसे चपका लेते हैं इसके बाद हम इस पे यह जो हमने लेस ली है यह मेरे घर में पहले से ही पड़ी हुई थी इसलिए म मैं फेमिकॉल के हेल्प से इसे चारो तरफ से चपका लेती हुँ इस लैस को मैंने कट करके देखिए फ्रेंट इससे मैं अच्छे से चपका लिया है अम में इसकी नीचे ली साइड में यह मेरे पास बड़े-बड़े से सितारे हैं इने भी चपका लेती हुँ यह सितारे कर आपको दिखाऊंगी तो यह भी हमारी इस money box को सजाने में हमारी बहुत है इन्हें भी मैंने कहीं से पहले से पर्चेज नहीं किया है यह भी मेरे घर पर पढ़े हुए थे तो मैंने इन्हें इन्हें इस money box में यूज कर लिया है आप देखिए फ्रेंट्स आव इसे हम यह जो हमारी स्पार्कल टेप है इस टेप के कुछ तिकौने-तिकौने से मैंने डिजाइन के कट कर लिए हैं और इनसे मैंने एक डिजाइन जो है फूल वला डिजाइन मैंने इस money box में बनाया है, आप भी इन्हें इसी तरह से cut करके design बना लीजिएगा, इन्हें लगाना इतना ही आस जितना इन सितारों को लगाना था, क्योंकि इन्हें इस tape में और गम होता है, तुझे इसे design के हम cut कर लें और इसी तरह से इन्हें one by one करके अपने इस money box में अच्छे स से हम चपका लेते हैं यह लगने के बाद बहुत सुंदर लेगेंगे इसमें हमने कोई जाधा खर्चा भी नहीं किया है और ना खर्चा करने के बाद भी यह मानी बॉक्स हमारा बहुत सुंदर दिखे क्येंकि ये जो टेप है ये स्पार्कल टेप है ये लाइट में में शाइन करती है इसलिक माझनी बॉक्स हमाई माझना वाला बनेगा इसलिए बहुत संदर думत भाग को देखें अब माझना पूरा कि मांझनी बॉक्स हमारा लगबग बनके तयार सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और इसे अपने घर पे बनाने की ट्राइब जरूर कीजिएगा क्योंकि इसमें आप कुछ अपनी तरफ से भी एक्स्टा कुछ जो आपके पास एक्स्टा लैस हो उसे एड़ कर सकते हैं उससे भी यह बहुत सुंदर बनेगा